Hello friends, how are you? Hope you all are doing well. So friends, I am Abhijeet and I am back with a new video. So friends, आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त डाइट टेक्निक लाया हूँ जिसको आप अगर फॉलो करेंगे तो आप आपके अंदर बहुत इम्प्रूवमेंट पाएंगे। गाइस, मैं इस टेक्निक को फॉलो करके बहुत बेनिफिट्स पाया हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो अब आइए जानते हैं इस डाइट टेक्निक के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस डाइट टेक्निक को बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग टेक्निक। तो आइए अब जानते हैं ये इंटरमिटेंट फास्टिंग टेक्निक होता क्या है। तो फ्रेंड्स, इंटरमिटेंट फास्टिंग कोई डाइट नहीं है, बल्कि ये एक ख़ास तरह की ईटिंग पैटर्न है जिसमें आपको एक particular fasting and eating time को फॉलो करना पड़ता है। तो अब बात आता है कि इस टेक्निक को कैसे फॉलो करें। तो फ्रेंड्स, इस टेक्निक में आपको sixteen is to eight formula को फॉलो करना पड़ता है। इसका मतलब आपको डेली सिक्सटीन आवर्स का फास्टिंग करना है एंड आपको आपका हर meals that is breakfast, lunch and dinner को आठ घंटे के अंदर ख़त्म करना है। फॉर एग्जांपल, आप आपका सब मील्स को ख़त्म कर सकते हैं within a time period of eleven A M to seven P M। और जी हाँ, वो सोलह घंटे की फास्टिंग के अंदर आप लिक्विड्स ले सकते हैं like water, tea, coffee, coconut water etcetera. अब बात आता है कि वो आठ घंटे की टाइम के अंदर हम कितना खाना खाएं। तो फ्रेंड्स, उस आठ घंटे के अंदर if you are female then आप दो हज़ार कैलोरीज से ज़्यादा इंटेक मत कीजिए and if you are male तो आप ढाई हज़ार कैलोरीज से ज़्यादा इंटेक मत करें। अब आइए जानते हैं कि इस टेक्निक को फॉलो करने से क्या फ़ायदा मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस टेक्निक का बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, like number one, weight and body fat loss, number two, improved mental clarity, number three, improved concentration power, number four, increase your growth hormone और बहुत सारे बेनिफिट्स। फ्रेंड्स, मैं इस टेक्निक को फॉलो करके ज़बरदस्त रिजल्ट्स पाया हूँ। मैं आपको रेकमेंड करूँगा आप इस टेक्निक को एक महीने के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप कुछ अच्छा रिजल्ट्स को आपके अंदर नोटिस करते हैं तो आप इसको कंटिन्यू करें।
तो फ्रेंड्स, अब आते हैं एक इम्पोर्टेंट बात पर जो है who should not follow intermittent fasting. किन किन लोगों को इसको फॉलो नहीं करना चाहिए। Number one, an underweighted person, मतलब जिसका body mass index B M I is less than eighteen point five and अगर आपको ईटिंग डिसऑर्डर है like anorexia. Number two, if you are pregnant and अगर आप कोई मेडिकेशन प्रेस्क्रिप्शन को फॉलो कर रहे हैं तब। नंबर थ्री, अगर आपका उम्र अठारह साल से कम है आप इन टेक्निक को मत फॉलो कीजिए। नंबर फोर, अगर आप कोई भी मेडिकल डिजीज से पीड़ित हैं such as liver disease, kidney disease और हार्ट डिजीज़, तो आप इस टेक्निक को मत फॉलो कीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये टेक्निक से बहुत फ़ायदा मिलेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप काइंडली इसको आपके दोस्त एंड परिवार के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you, keep smiling.